Welcome back to study with Gyan Prakash. राष्ट्रीय आदिवासी छात्र शिक्षा समिति जनजाति कार्य मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वायत्त संस्थान है जो कि भारत सरकार के अंतर्गत आता है। और जैसे कि आप केवीएस जानते हैं, एनवीएस जानते हैं, उसी प्रकार से एक नए प्रकार के विद्यालय भारत में ओपन होने वाले हैं, जिनकी कुल संख्या पूरे भारत में लगभग 740 से ज़्यादा रहेगी। और जिस प्रकार से केवीएस और एनवीएस में टीजीटी, पीजीटी और नॉन टीचिंग post पर भर्तियां होती हैं, बिल्कुल उसी प्रकार से इस स्कूल में भी शिक्षक भर्ती के अलावा नॉन टीचिंग post पर यानी कि कर्मचारियों की भर्ती की जाएगी। और इसके लिए जो भर्ती नियमावली है इसको जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पर सारी डिटेल्स आपके सामने हैं। देखो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बता दें कि ये जो सारे पद हैं वो परमानेंट हैं और जो आपको सैलरी वगैरह मिलनी है बिल्कुल केंद्रीय विद्यालय और नवोदय विद्यालय में जो सैलरी मिलती है उसी के मुताबिक मिलनी है। तो यहाँ पर national education society for tribal student, इसको शॉर्ट में कहेंगे N E S T S, N E S T S मतलब national education society for tribal student. The governing body of N E S T S hereby making the following rules for regulating the method of recruitment in respect of following teaching and non teaching post. तो कौन-कौन से पद हैं, आइए उसको देख लेते हैं। देखेंगे अगर आप तो प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल, पीजीटी सभी subject, trained graduate teacher, TGT के सभी सब्जेक्ट, कला master, music teacher, physical education teacher, librarian, counsellor, staff nurse और hostel warden, accountant, senior, uh, secretariat assistant, junior secretariat assistant, इसके अलावा कैटरिंग असिस्टेंट, ड्राइवर और बहुत सारे पद हैं, lab attendant, gardener, cook, mess helper वगैरह। तो इन सभी पदों पर भर्ती की जाएगी। बाकी आप ध्यान से देखिएगा तो ये जो स्कूल होंगे उनको EKLAVYA MODEL RESIDENCIAL SCHOOL के नाम से जाना जाएगा। और अब यहाँ पर जो भर्ती नियमावली है उसको मंजूरी भी मिल चुकी है। बाकी जो भी डिटेल्स है उसको आइए चेक करते हैं। Method of recruitment, age limit and other qualifications, सारी चीज़ें आगे आपको देखने को मिलेंगी। एक बात ध्यान रखिएगा कि इसमें प्रोबेशन पीरियड भी रहेगा दो साल का, सभी पदों के लिए प्रोबेशन पीरियड होगा दो साल का। लेकिन इससे घबराने की कोई बात नहीं है, ये सारे पद परमानेंट हैं, बस आपको अपने काम ईमानदारी से करने हैं, बस आपको कोई खतरा नहीं होगा इससे, ठीक है। प्रोबेशन के नाम से डरिएगा मत। तो कौन-कौन से पद हैं सबसे पहले देखते हैं प्रिंसिपल के लिए। तो यहाँ पर प्रिंसिपल के लिए कुल 740 पद हैं। मैंने आपको बताया था कि ये जो EKLAVYA MODEL RESIDENCIAL SCHOOL हैं पूरे भारत में, इनकी संख्या कितनी है? 740। तो हर स्कूल में एक प्रिंसिपल होगा, तो कुल मिला के 740 प्रिंसिपल्स की भर्ती की जाएगी। ये ग्रुप ए के पद हैं। इसमें आपकी जो सैलरी होगी वो लगभग एक लाख रुपए के आसपास रहेगी। Age limit not exceeding 50 years, तो एज लिमिट में यहाँ पर आपको कोई बहुत मतलब कम नहीं रखी गई है। और बाकी जो एकेडमिक है उसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर एक्सपीरियंस भी मांगा गया है, ठीक है, तो ये चीज़ भी है। दो साल का प्रोबेशन पीरियड रहेगा, ये भी ध्यान दीजिएगा आप लोग। दो साल का यहाँ पर प्रोबेशन पीरियड होगा। और 50% जो पद हैं, यहाँ पर जो 740 पद हैं उसमें जो 50% पद हैं यानी कि लगभग 370 जो पद हैं वो एग्ज़ाम से भरे जाएँगे, बाकी जो पद हैं वो अदर मेथड से भरे जाएँगे। तो यहाँ पर कुल मिला के 370 पद ही आपको एग्ज़ाम के माध्यम से भरने के लिए उपलब्ध होंगे। इसके बाद हम बात करें तो जो अगला पद है वो वाइस प्रिंसिपल का है। यहाँ पर भी कुल 740 पद हैं। सैलरी प्रिंसिपल से कम रहनी चाहिए तो है छप्पन हज़ार सौ रुपये यहाँ पर स्केल आप पे है, लगभग आपको जो है अस्सी हज़ार के आसपास आपकी सैलरी यहाँ पर बनेगी। दो साल का प्रोबेशन पीरियड होगा, ठीक। अगली जो भर्ती होगी वो कौन सी होगी, तो देखो यहाँ पर पीजीटी के बारे में बात हो रही है, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर। तो यहाँ पर 11 पर EMRS, मतलब कि कुल मिला के सात सौ चालीस, सात सौ चालीस EKLAVYA MODEL RESIDENCIAL SCHOOL हैं। तो हर स्कूल में 11 पद होंगे पीजीटी के लिए। कुल मिला के 8140 पदों पर भर्ती की जानी है, ठीक। क्लासिफिकेशन होगा ग्रुप बी का, जो आपको सैलरी मिलेगी लगभग साठ से पैंसठ हज़ार के आसपास आपकी स्टार्टिंग होगी। और आपकी जो उम्र सीमा है वो 40 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर जो एज लिमिट है वो काफ़ी शानदार है फॉर द जनरल कैंडिडेट। और अगर आप रिजर्व कैटेगरी से आते हैं तो आपको उम्र सीमा में छूट भी मिलने वाली है। बाकी आप कौन-कौन से विषय हैं उसको भी देख लीजिए। English, Hindi, physics, chemistry, mathematics, biology, history, geography, commerce, इसके अलावा इकोनॉमिक्स, पीजीटी रीजनल लैंग्वेज। तो जिस भी प्रदेश में रहेंगे वहाँ का जो क्षेत्रीय भाषा होगा उससे संबंधित, ठीक है। बीएड मांगा गया है, अगर आप पीजीटी में आवेदन करेंगे तो आपसे बीएड की डिमांड यहाँ पर की जा रही है। संबंधित विषय में आपका पीजी होना चाहिए और बीएड होना चाहिए। दो साल का प्रोबेशन पीरियड भी यहाँ पर दिखाया जा रहा है।
बाकी जो पद हैं उसको भी चेक कर लेते हैं। तो अब बात यहाँ पर करेंगे हम लोग name of post, post graduate teacher computer science के लिए। तो कुल पद 740, मतलब हर स्कूल में एक टीचर रहेगा कंप्यूटर साइंस का। सैलरी काफ़ी अच्छी रहेगी, मतलब लगभग साठ से पैंसठ हज़ार के आसपास आपकी सैलरी रहेगी। एज लिमिट होगी 40 से, मतलब मैक्सिमम 40 साल, और नियमानुसार S C S T O B C वगैरह को छूट मिलेगी। एसेंशियल क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं यहाँ पर M S C computer science, I T, M C A from recognised university या M E R M tech computer science. तो मतलब अगर आपके पास पी जी है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे कंप्यूटर शिक्षक के तौर पर। दो साल का प्रोबेशन पीरियड होगा। सारे पद जो होंगे वो डायरेक्ट भरे जाएंगे इसमें, मतलब जो सभी 740 पद हैं सभी पर परीक्षा आपको देने को मिलेगा, तो ये अच्छी बात है। फिर आगे बढ़ते हैं, name of post trained graduate teacher TGT, कौन कौन से पद हैं तो English, Hindi, regional language if applicable subject में भी changed as per the recruitment of the state, mathematics, science, social science. तो सैलरी काफ़ी अच्छी है, लगभग साठ हज़ार से पैंसठ हज़ार के आसपास आपकी बेसिक सैलरी होगी शुरुआत में। इसके बाद तो बढ़ती जाएगी, एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ, डेढ़ लाख रुपए तक आप पहुँचेंगे, उससे ज़्यादा भी जा सकते हैं। उम्र सीमा है टीजीटी के लिए पैंतीस साल और नियमानुसार S C S T O B C को छूट भी मिलेगी, ठीक है। क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है तो जिस विषय में आप आवेदन करना चाहते हैं वो विषय आपने कम से कम दो साल पढ़ा हुआ हो और आपके पास बीएड होना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ और भी कंडीशंस हैं, जैसे कि टीजीटी हिंदी, टीजीटी इंग्लिश और टीजीटी मैथ के लिए ये कंडीशंस आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। हिंदी के लिए Hindi as a subject in all the three years, English के लिए होगा कि as a subject in all the three years, और टीजीटी मैथ में क्या है कि bachelor degree in mathematics along with the physics and any one of the following chemistry, electronics, computer science या स्टेटिस्टिक्स, ठीक है। और टीजीटी साइंस के लिए बॉटनी, जूलॉजी एंड केमिस्ट्री की नीड यहाँ पर की जा रही है। बाकी सोशल स्टडीज के लिए आप पढ़ सकते हैं, the candidate should have studied any of the two subject out of the, वही जो ELIGIBILITY भी रखी गई है, history with geography, economics, political science are, तो ये कॉम्बिनेशन यहाँ पर दिया गया है। नोटिफिकेशन आपके साथ शेयर किया जाएगा जब आप आवेदन करेंगे, उसके पहले सारी जानकारी आपको क्लियर कर दी जाएगी। ध्यान दीजिएगा कि टीजीटी में आवेदन करने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर ये है कि सीटीईटी आपका, आपके पास होना चाहिए, pass the central teacher eligibility test conducted by CBSE accordance with the guidelines framed by NCTE। तो यहाँ पर जो सीटीईटी का पेपर टू होता है ना, जूनियर वाला, वो यहाँ पर मांगा जाता है और बीएड भी आपसे मांगा जाएगा, ठीक।
तो प्रोबेशन पीरियड वही रहेगा, बाकी चीज़ें यहाँ पर जो दी गई हैं वो तो आपको देखना ही होगा। नेक्स्ट है कला मास्टर आर्ट टीचर के लिए कुल 740 पद हैं और वही एज लिमिट है जो टीजीटी के लिए होती है, पैंतीस साल for the general and S C S T O B C को नियमानुसार छूट। एस सी एस टी को पाँच साल मिलता है, ओ बी सी को तीन साल मिलता है सेंट्रल vacancy में, आपको बता दें अभी यहाँ पर। क्वालिफिकेशन क्या होगा? Degree in fine art craft from a recognised university institute और B Ed degree in fine art from regional college of education. तो ये इसकी क्वालिफिकेशन है। नेक्स्ट है आपका म्यूजिक टीचर। तो म्यूजिक टीचर के लिए भी यहाँ पर वही है एज लिमिट जो टीजीटी के लिए है। क्वालिफिकेशन क्या है? A bachelor degree with music from a recognised university institute. ठीक है, बाकी जो पद हैं वो भी आप देख सकते हैं। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए पद हैं तो कुल 1480 पद हैं इसके लिए। टोटल पद लगभग छत्तीस से छत्तीस हज़ार से एबव जा रहे हैं। टोटल में जोड़ के लिख दूंगा ऊपर टाइटल में कि कितने पद हो रहे हैं टोटल। एज लिमिट वही रहेगी पैंतीस साल प्लस, पैंतीस साल maximum for the general and S C S T O B C को नियमानुसार एज रिलैक्सेशन मिलेगा। तो इसके बाद लाइब्रेरियन यानी कि अब कर्मचारियों के जो लिए जो पद हैं उसके बारे में जानकारी मिल रही है। तो कर्मचारियों की जो भर्ती होगी उस पर वीडियो आपको अलग से मिलेगा क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है। बाकी डिटेल्स के लिए आप लोग जो ऑफिशियल website है लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। Thank you so much.